तो आज की वीडियो में बहुत सारी इंट्रस्टिंग सी टिप्स लेकर आई हूं आपने वीडियो स्किप नहीं करनी बस आप पूरा देखने हैं इंशाला आपको इन टिप्स से बहुत वाइदा होगा और आपकी लाइफ बहुत असान हो जाएगी तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ठीप है garlic हाथं से related हमारे हाथं की अबुगत खराब हो जाती हैं बटंग दोते हैं कपड़ें टो हमको हम कोई देहान भी और हम अब करते है सारा दिन बस हाथं को यूजस करते रहते हैं विंके हमरे बस टाइम नहीं होता तो आपके लिए आ जुर्स में हमाने बरहने चल्दी से चल्दी चल्दी से एक चेंट आपने स्करफ करता है। हाथ धोएंगे ना उसके बाद आप खुद हैरान रहे जाएंगे आपके हाथों में सौफनेस भी आजेगी और वाइटनिंग का काम भी होगा आपने इस रेमडी को हफते में तकरीबं दो से तीन दफा करना है फिर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे तो इसी के स हमें बहुत जादा रगड़ना पड़ता है और मेरे हाथ भी जादा खराब होते हैं तो इसके लिए भी आपको एक दिप दूँगी कि आपको असानी से सारा काम होज़ेगा महिनत नी करनी पड़ेगी जादा आपने क्या करना है इसी के अंदर मैं यह मिक्सर बनारी हूं ब 6 मिक्सटर को डबे पर अच्छी तरह अपलाबाई कर देते पर और हैं पूरे डबडे पर और आपने इसको लगा रहने देना दस मिननत के लिए तो चले उट में नेक्स टिप के अदो का देखते हैं यह लीमू जो आदा बचा था ना उसमें में लंग लगां चारी लॉंग लगाने से जो लीमू का लॉंग की जो खुश्बू है ना जब लीमू के साथ मिलेगी ना तो वो मच्छरों और मक्हियों को पसंद नहीं आती जहां पर आपके घर में मच्छर और मक्ही जादा आते हो ना आपने उस जगह इसको रख देना हो इसकी स्मेल से भाग जाएंगे और काफी हद तक आपको फाइदा होगा काफी फरक पर जाता है ना इस टिप से आपको मेरी टिप्स अच्छी लग रही होंगी तो बस आपने वीडियो को लाजमी लाइक कर देना है और अगर आप मेरे चै पर आपको पास अच्छा होल्डर बता रही हूं आपने एक बैंगल लेनी है कोशिश करें कि वह बैंगल स्टील की हो या प्लास्टिक हो तो ज्यादा बैस्ट है इस ना आपने बैंगल के अंदर यूँ पैन को डाल दिने है पैन के पीछे एक बना होते है ना बिंसी तो आ आपको पैन नजर आते रहेंगे अगर आपके पास पैन होल्डर नहीं है तो यह काफी बैस्ट है आपके लिए तो नेक्स्ट टिप है जी मारी स्टॉलर से रिलेटिड स्टॉलर हम सद्यों में यूज़ करते हैं तो सेफटी पिन जब हम लगा लेते हैं उस पे तो कई दफ बटन चोटा ले लेंगा बीड ले लें बीड ज्यादा बैस्ट रहेगा मेरे पास नहीं था तो मैंने यह बटन ले लिया बटन सेफटी पिन के अंदर डालके न फिर आपनी उस्टॉलर में लगाएंगे न तो स्टॉलर डिरेक्टली उसके होल के सामने नहीं आएगा और हमारा स्टॉलर नहीं फटेगा और सेफ रहेगा तो आई होप के आपको मेरी ये भी टिप पसंद आई होगी इंशाला आपको इससे फ्यूचर में बहुत फाइदा होने वाले कि काफी महंगे महंगे स्टॉलर हमारे फट जाते हैं तो आइंदा से ऐसा नहीं होगा तो चले नहीं रगड़ा मैं बहुत आराम से इसको स्क्रब कर रही थी और जो एरिया जहां पर स्क्रब नहीं पहुंच पा रहा था वहां पर आप ब्रश की हल्प से इसको यू क्लीन कर लें तो आप देखेंगे कि बहुत एजी लिए ये डबा हमारा क्लीन हो जागे मैंने वाइट इसलिए लिए ताकि मैं आपको इस पर येलो स्टेंज वाजया दिखा सकूं और वो कैसे खायब हो मैं ये भी दिखा सकूं ये देखें बस मैंने इसको अच्छी तरह अंदर से बाहर से स्क्रब कर लिया पानी देख सकते कितना गंदा हो गया सारी मैल उस वेकिंग सोड़ा और सिर्के के मिक्सर ने उतार ली है बस आपने जल्दी नहीं करनी 10 मिनट भी घो देने और बात में अराम अराम से करते हैं आपके सारे जो वाश्रूम के चीज़े हैं वह साफ हो देंगी बाल्टी हो गया और ये नहाने वाला जो डबा होता है इसको आपने बस क्लीन कर ल खुश्किय। में मिक्स हो जाएं आपने इसमें अपने शेंपू डाल देना है जो भी आप यूज़ करते हैं । अब काफी सखस हों रदा है। 우 कि दालने हैं इसमें इसमिक्स करने और मिक्सिता मिक्स्षिप एक है कि आपके सर की खुश्की जो है ने काफी खत्तक कम हो जाएगी शिक्री खत्म हो जाएगी आपके बाल भड़ना शुरू हो जाएगी by in